ओम शान्ती प्रश्णोत्री कारिक्रम में आप सभी का स्वागत है जिसमें हम आप सब के द्वारा प्राप्त हुए प्रश्णों को आदर्निय आशदीदी के साथ लेते हैं चाहे वो प्रशन मुर्ली से संबंदित हो धारनाओं से संबंदित हो या फिर चलते चलते अगर कोई भी डाउट आजाता है तो उस डाउट को भी हम ख्लियर कर सकते हैं तो हर बार की तरह हमारे मध्य आदर ने आशदीदी हैं लेकिन आशदीदी आज हमारे साथ मीठे मदुबन से जुड़े हैं मदुबन मीटिंग से दीदी ने टाइम निकाला है ओम शानती दीदी ओम शानती दीदी हमारे पास तो प्रशन आते हैं और हम चाहेंगे कि उसका हम विस्तार से आपसे आंसर प्राप्त करें तो पहला प्रशन हम लेते हैं आज की ही मुर्ली का पिछली संडे की मुर्ली से भी एक दो प्रशन आये थे जो हम नहीं ले पाए लेकिन आज की जो मुर्ली है बाबा ने हमें कहा कि अपने आपको बोर नहीं करो और कई बार ऐसा होता है कि जब दुनिया से जो दुनिया की जो एंटर्टेन्मेंट है दुनिया के जो रिक्रियेशनल अक्टिविटीज करते आए हैं बोर होने से बचने के लिए ब्राह्मन जीवन में वो सारी चीज़ा यदि समाप्त कर देते हैं तो कहीं न कहीं वही चीज़े ज्यान तो बार-बार पढ़के लगता है वही वर्ज्ज हैं और स्वमान भी याद हो जाते हैं जैसे बाबा ने कहा बिंदू रूप की भी प्राक्टिस का भिन्बिन करो तो बाबा ने कहा वराइटी रूप में उमंग उत्सा इमर्ज करो तो इसको आप बताएं कि वराइटी रूप में उमंग उत्सा कैसे इमर्ज रखा जाए खासकर जो पुराने ब्राह्मन है क्योंकि नए नए तो जोश में रहते हैं जैसे जैसे पुराने होते जाते हैं व कैसे बना रहे और हम बोड़ ना हूँ? Actually, उल्टा है. हमारे जो पुराने हैं, वो तो गेरे अनुभव करते हुई, खुश होते हैं. और अधिक से अधिक प्राप्ती करने का शौंक, उनके अंदर पैदा हो जाता है. गेराई में जाकर, वो एक-एक चीज के एक्सपर्ट बनते जाते हैं. जो बाबा कहते हैं, सेकेंड में करने के लिए, तुरंट वो करना शुरू कर लेते हैं. तो मतलब उनको पढ़ाई, कि जादा एंजॉइमेंट देती है. जितने पुराने हैं, पुराने बोर नहीं होते हैं कभी भी. पुराने पढ़ाई को और जादा एंजॉइ करते हैं. लेकिन ये बात नए उपर लागू होती हैं. जब ग्यान में नए-नए चलते हैं, तो पुरानी दुनिया के मनोरंजन का इनका टेस्ट अधिक होता हैं. और जब बाबा कहते हैं, योग लगाओ, मुडली पढ़ो तो कहते हैं, वो तो ड्राइ है, डीप है और अपनी स्वेम के परिवर्तन की बात है, जहां हम हेजिटेट भी करते हैं परिवर्तन करने को, तो उसमें बहुत सारी बातें आ जाती हैं. जैसे कोई बात हमारे अंदर होती है, कोई बड़ा हमको कहता है कि यह बात ऐसी है, हमें पता है हमें चेंच करनी है, लेकिन हमारे अंदर सुनने की शक्ती नहीं होती है, तो हम उसको क्या कहते हैं पिस सुन लिया ना मैं जानती हूँ ना बार बार आप मुझे क्यों कह रहे हैं इसलिए कि मेरे अंदर वो कमी कमजोरी है और मैं जानती हूँ उसको मुझे ठीक करना है फिर भी मैं उसे कर नहीं पाती हूँ सुन नहीं सकते हूं तो कोई कहेगा तो जब बोर होंगे न ऐसे ही शुरू में अनुभव इतना नहीं होता है ज्ञान का योग का तो मैं आत्मा हूं, शे बाबा की संतान हूं जोती बिंदू हूं, परमधाम की वासी हूं यह हम रिपीट तो करते रहते हैं अनुभव कुछ होनी रहा हूं, नतीज़ा प्राप्ति कुछ इतनी होनी रही तो नतीज़ा यह होता है कि व्यक्ति अपने आप को थोड़ा सा उचाट समझना शुरू करता है बोर फिल करता है कि बस यह ही है, यह ही करता रहूं कि अनुभूती नहीं है ना, रस नहीं आ रहा है ना, जब रस ना शुरू हो जाता है, तब नहीं हो गया, आप बावने जैसे कहा, आप यही क्यों कहते हूं, मैं आत्मा हूं, जोती बिंदू, परम्धाम किवासू, आप बदल भी तो सकते हो, कुछ और भी कर सकते हो, मैं मास यह चो मुडली बाबा की चली, वो चली है जब हमारे पास विदेशियों ने आना शुरू किया है, यह अक्षर बाबा ने उनके लिए, उनको समझाने के लिए, विशेश रूप से यूज किया, यूँकि उनका डिफरेंट कल्चर था, डिफरेंट फिलोसोफी थी, डिफरेंट सब कुछ था, वो सब डिफरेंट होने के कारणट, अब उनको यहाँ पर मेहनत करने पड़ती है, सब चीज नई रीति से सोच, समझ, दिशा, अनुभव, सब कुछ नया होता है, तो उस कारणट से उनको थोड़ी मेहनत लगती है, जब मेहनत लगती है, तो वि यह भी सच्ची बात, आपको आलू कितना ही प्रिये क्यों ना हो, परंतु अगर आप आलू, बार-बार आलू खाते रहेंगे, सबेरे भी, दुपैर में भी, शाम को भी, रात को भी, तो आप क्या कहेंगे, अरे बस करो, चाहे आप अलू को डिफरेंट शेप में भी दे दो, तो भी कहेंगे भी बस करो, बहुत हो गया, तो विराइटी आत्मा का संसकार है, अगर विराइटी नहीं होती है, तो फिर ऐसा फील होता है, तो इसलिए बाबा हम बच्चों को कहते हैं, कभी बाबा को बाप रूप से याद करो, कभी बाबा को टीचर के रूप से याद करो, कभी सदु भिन भिन जो बाबा ने दिया, कभी बाबा के गुणों के अनुभवों से याद करो, कभी बाबा के उससे याद करो, बाबा के कर्तव्यों से याद करो, आत्मा की ही बात है, तो मैं आत्मा मालिक हूं उस उस भाव से याद करो मैं आत्मा सुदर्शन चक्कर धारी हूं उस भाव से कभी याद करो मैं आत्मा इस कलब की कलब की विजयी आत्मा हूं कभी उस रूप से याद करो तो जितना आप वराइटी रूप से याद करते रहेंगे उसके अनुभवी होते जाएंगे उतना उतना आपके अंदर नवींता आने के कारण उमंग और उत्सा बना रहेगा अब ये उमंग और उत्सा इसका सादर है नवींता कुछ ना कुछ नवींता करते रहे हैं अगर नवींता नहीं होगी आपके कारोबार में तो आपको थोड़ा सा भारी बनाएगा नवींता हर एक को चाहिए हर एक को चाहिए और वो नवींता हमारी इस प्रकार से पैदा हो सकती है तो ये सब कुछ तो हमारे अपने ही हाथ में है किसी और के हाथ में थोड़ी है तो नवींता को भी लाना और अगर मैं आप लोग को छोटी सी राय दूँ तो नवींता अगर किसी को भी चाहिए न तो मुर्ली जो रोर्स की है बाबा की बाबा की मुर्ली को सुनते हुए ये लक्षे रखो कि आज की मुर्ली से मैंने कुछ नई चीज निकालनी है जैसे जवारी होता है तो वो वैसे ही हीरे मोती चुन लेता है जैसे उसको चाहिए है ऐसे ही आप ये लक्षे रखो कि मैंने कुछ न कुछ नवीन आज की मुर्ली से देखना है आज की मुर्ली से कुछ न कुछ नया निकालना है जब ऐसा होगा कुछ ना कुछ नया निकालना है नवीन देखना है तो आपके अंदर वो उमंगुसा बना रहेगा आप उसको देखेंगे चुगेंगे और उसको सराहेंगे आपको अच्छा लगए है तो नवीनता के प्यासे बनो और बाबा की जो मुडली है आप यकीन जान बाबा की मुडली में कोई न कोई नई बात आपको मिलेगी अवश्य है और मेरा तो मानना ये है जैसे बाबा ज्यान के सागर है प्रेम के सागर है शांती के सागर है ऐसे ही बाबा नवीनता के भी सागर है तो ये जो मुडली चली है वो चली है विदेशी भाई बैने जो आने शुद हुए उनके आगे और जैसर कि आपने पहले फरमाया था कि पुरानों नहीं तो शौकीन हो जाते हैं पुरानों को ये प्रॉब्लम नहीं आती है तो इससे दीदी हम ये समझ रहे हैं कि अगर पुराने होते हुए किसी को ये फीलिंग आ रही है इसका मतलब उसका पढ़ाई पर ध्यान नहीं है या मुर्ली पर विशेश को एटेंशन नहीं रखा है वर्शों से वह गिंती कर रहा है में जैने आते हुए इतने साल हो गए पर अन्तु ये नहीं करता आए यानि हमें अपना अपना अटेंशन अगर हम मुर्ली पर रोस की पढ़ाई पर थो दीदी एक और हमारे पास प्रशन आया था कि हर वर्ष बाबा की मीटिंग बाबा जब थे तो भी बाब दादा मिलन की मीटिंग की डेट्स आती हैं, डिसाइड होता है और अब भी जो हम एक अव्यक्त रूप से मिलन मनाते हैं तो उसकी भी डेट्स आ जाती हैं, वो डेट्स कैसे फिक्स होती हैं, वो जानना चाहते हैं वो कोई इस रूप से कोई बाबा की दी हुई डेट्स हैं ऐसे नहीं होता है अब पहले तो बाबा साकार रूप में थे तो कोई डेट्स नहीं होती थी रोजी मुरली होती थी परन्तु जब बाबा अव्यक्त हुए तो अव्यक और दूसरा रत हर समय हर घड़ी तो बावा दादी गुलजार के रत में नहीं रह सकते थे जैसे शिव बावा ब्रह्मा रत में रहते थे ऐसे तो गुलजार दादी के रत में सदा नहीं रहते थे क्योंकि जो स्थापना का कारे वो तो ब्रह्मा के द्वारा हुआ है और यह भ रचना रची नए बच्चों की संकलब वाले बच्चे वो भी हैं आप आप भी संकलब की बच्ची हैं सारी विदेश जो है वो संकलब की रचना है तो उन गुलजार धादी के ऊपर और भी कारे होते थे और बाबा आते थे पहले तो रगुलर रूप से मदुबर में आया करत सरते साकार के टाइम पर हम लोग भाई बैने सदाई आये रहते थे कोई ना कोई पार्टी सारे साल आया करती थी लेकिन अब चूंकि रत जो है उसमें सदा सारे साल नहीं आ सकते, थोड़ा टाइम ही हो सकता है तो वो फिर टाइम मुकरर कर लिया जाता था वो मुकरर दादी जी किया करते थे सबकी सलाव मश्वरा से जब सबको सहच हो आना उस अनुसार दादी जी करते थे और वो डेट फिर शिव बाबा ब्रह्मा बाबा अप्रूफ करते थे गुलजार दादी तो गुलजार दादी वो डेट बाबा को बताती थी कि बाबा ये निमंत्रन है आपको और ये ग्रूप बनाए हैं ऐसे ऐसे हैं तो बाबा कभी करेक्शन देते थे कभी बाबा वैसे स्विकार कर लेते थे कभी बाबा प्लस माइनस कुछ करते थे तो जादातर बाबा बच्चों का किया हुआ अप्रूब कर देते थे पर तो फिर भी बाबा से अप्रूबल अवश्य होती थी उसमें फिर बनाते समय देखा जाता है छुटियां हैं कैसे सब आ सकते हैं कितने दिन रह सकते हैं क्योंकि हर एक को इतना समय रहने की छुट्टी भी नहीं दी जा सकती हैं एक जाएगा तो दूसरा गुरूप आएगा सेवा बढ़ती चली गई ना सेवा बढ़ती चली गई तो हमको फिर एक गुरूप आती बनाने जरूरी हो गया फिर पहले तो सारे मिक्स गुरूप आते थें एक ही उसमें पंजाब भी होगा तो गुजरात भी होगा तो महराश्य भी होगा फिर धीरे धीरे देखा गया कि उसमें ज्यादा सुविधा होती है अगर एक ही ग्रूप आता है मानों पंजाब का है तो पंजार विजार आए थोड़े बहुत दूसरे आ जाते हैं तो इस प्रकार से ये डेट्स का निश्टित करना ये हुआ करता था और आज भी वही प्रथा अब भी चली आ रही है जो डेट्स हमको मिलती है इसमें एक और चीज होती है जो कि सेवा का टर्न भी फिक्स किया जाता है क्योंकि जब शांतिवन में बाबा का आना शुरू हुआ जब तक तो था मदुबन में पांड़भन में तब तक तो पांड़भन निवासी सारी सेवाई संभाल लेते थे कुछ थोड़े से लोहों को बुला लेते थे सेवा करने के लिए मदद के लिए लेकिन जब शांतिवन बना तो हजारों की तादात में भाई बेनों ने आना शुरू कर दिया जब हजानों की तादात में आते हैं तो नेट्रल एफिस सेवा भी बढ़ जाती हैं बढ़ जाती है तो फिर एक एक जोन को वो सेवा दी जाती है कभी दिल्ली जोन को दी कभी पंजाब को दी तो कभी गुजरात को दी ऐसे करके दी जाती है उस समय वो जौन प्रधान रूप से सेवा का जम्मेवार होता है, बाकि सब जो है वो सहयूगी बन जाते हैं. मदुबन वाले डिपार्टमेंट वही रहते हैं लेकिन मानो दिल्ली का टर्न है तो दिल्ली वाले सेवाधारी हर एक उसमें भेजेंगे डिपार्टमेंट में ताकि उनलों को सही उपलब्थ हो सके इस प्रकार ये डेट्स जो हैं फिक्स की जाती हैं विदेशियों का भी समय देखा जाता है अब जैसे विदेशियों के लिए भी हम लोग सारा ही समय नहीं रख सकते हैं रखा भी जा सकता है उनको आने की कोई मना नहीं है लेकिन फिर भी उनकी डेट्स की जाती है ताकि उनको भी सुविधाओ तो इस प्रकार से उनके टाइमिंग्स देख करके उनक जी दी तांक यू जो आपने हमें पूरा क्लियर किया क्योंकि जो बाबा के बच्चे हैं वो कई बड़ सोचते हैं कि डेट्स कैसे आई कहां से आई और कैसे प्लान होती हैं तो आपने वह हमें आदी से अभी तक का बतलाया एक और प्रशन हम पूछना चाहेंगे आपसे प पढ़ती हूं से उस पारग्राफ को जसमें ये दो शब्द आये थे ये बाबा की मुड़ी के लास्ट पेज पर पे पारग्राफ है ये स्वीट साइलन्स प्रिय लगती है ना क्योंकि आत्मा का औरिजिनल स्वरू भी स्वीट साइलन्स है तो जिस समय जाहो उस समय इस स्थिति कानुभव कर सकते हो क्योंकि आत्मा अभी इन बंधनों से मुक्त हो गई इसलिए जब चाहें तब अपने उरिजिनल स्थिति में स्थित हो जाएं तो बंधन मुक्त हो गए या होना है इस बार मदुबन में दो शब्द छोड़ कर जाना प्रशन यह है कि सम्थिंग और सम्टाइम से क्या भवारत है जो भावा ने डबल विदेशियों से बच्चों से मिलते हुए जो कहा मदुबन में जाना तो ये दो शब्त सम्टिंग और सम्टाइम को छोड़ कर जाना बाबा जुह हम लोग को परिशे दे रहे हैं कि जो विदेशी भाईवेने हैं उनकी परवरेश में जुनों में काफी मेहनत लगी थी क्योंकि different culture से उनको set करना था और विदेशी जो होते हैं यह बहुत straightforward होते हैं दिल के साफ होते हैं जो उनको कहना उनके देना है तो भारत वालों से अगर कहेंगे तो कहेंगे, हाँ, ठीक है, थोड़ा सा ऐसा है, वो ऐसे नहीं बोलता है, वो कहेंगे, कि हाँ, there is something, मतलब मैं किस बात से अगर संतुष नहीं हूँ, तो सबस्ष रूप से बोल दोंगे, there is something, मैं राजी नहीं हूँ, something is there, I cannot accept it, मैं इसको स्विकार नहीं कर सकते हूँ, कुछ तो इसमें हूँ, ऐसी ही sometime, बाबा पूछेगा, सदा संतुष रहते हो, तो कहेंगे, हाँ, जी, कभी डिस्टरब तो नहीं होते हो, sometime, कभी-कभी होते हैं, तो something or sometime इस भाव से कहा गया, यह कभी-कभी डिस्टरब हो जाते हैं, और कोई-कोई बात हमको डिस्टरब करती है, वो हो गई something, और कभी-कभी डिस्टरब हो जाते हैं, वो हो गया sometime, यह नहीं हाँ, यानि जो बाबा ने कहा कि यह दो शब्द छोड़ कर जाओ, इसका मतलब है कि अपने अंदर से, जो की छोड़ी-छोड़ी बाते हैं, अगर हम इसे दूसरे शब्द में कहें, तो क्या, जो बाबा हमें बार-बार मुर्ली में कहते हैं, सदा, उसका जो opposite होगा, क्या वो सदा होगा? कैसी? जैसे आप something और sometime नहीं है, तो फिर सदा होना चाहिए? जैसे आप सदा होना चाहिए, बाबाखता निरंतर सदा, सदा होना चाहिए, हम कभी कभार क्यों, वो ब्रेक्स नहीं होने चाहिए, निरंतर होना चाहिए, यानि अंदर कोई भी छोटी-छोटी चीज़े, यानि something जो मुझे दिस्टर्ब करिये, कोई बात है, वो शब्द और सम्टाइम्स जो हम अपसेट होते हैं, डिस्टर्ब होते हैं, या सम्टाइम्स माया कम्स, बोद थिंग्स नहीं बोद थिंग्स नहीं होना चाहिए, तो यह आपने क्लियर कर दिया, दीदी, एक और हमारे पास प्रशन है, बाबा ने मुडली में कहा था कि अगर मुडली में भी बाबा ये लास संदे की मुडली में बाबा ने कहा थो राज की मुडली भी बाबा ने हमें ये बताया है कि समृती से ही समर्थी आती है, तो इसको अगर आप संक्षिप्त में, क्योंकि समय तो हमारा आगे बढ़ रहा है, लेकिन संक्षिप्त में अगर आपको याद दिलाई जाती है, तो उससे आपको शक्ति आ जाती है, मान लीजिए, आपको कोई बात अभी difficult लग रहे है, समझ लीजिए, तो आप कहते हैं, यह मैं नहीं कर सकती, मेरे में ताकत नहीं है, लेकिन आपको अगर कोई याद दिलाए, हुसेन बेन, आपने यह पहले भी किया है, याद है आपको आपने किया था, जब आपको याद कराया जाता है, तो आपके अंदर समर्थी आती है, अच्छा यह तो मैंने पहले भी किया था, तो अभी करने में मुझे क्या हर जाया है, तो समर्थी आई और आपको समर्थी आ ग बच्चे तुम कौन हो और तुम कैसे हो जब स्मृति आई कि तुम वही राजाए थे, तुम वही थे कल पहले वाले, तुमने एक बार नहीं, बारम बार विजय प्राप की है, कल्प विजय प्राप की है, ये छोटी सी बात क्या है, जब आपको वो स्मृति दिलाई जाती है, तो उससे आपके अंदर कारे करने की शक्ती स्वत्ह भर जाती है, समर्थी आ जाती है, जैसे हम लोग मिसाल देते हैं, कोई अगर पढ़ा हुआ है, लकडी का लॉग पढ़ा हुआ है, आप कहते हैं, उठाने के लिए कोई नहीं राजपूत आता है, आप उसको अरे तू राजपूत, तो यह नहीं उठा सकता है, तो जैसे आप उसको यह कहते हैं, कि तू राजपूत, यह नहीं उठा लेता है, जैसे फूर उठा लेता है, तेरे पूरवज तेरे पूरवज ऐसे थे, और तुम ऐसा नहीं कर सकता है, त ऐसे बाबा कहते हैं, अपनी स्मृत्ति को उंचा रखो, जितना अपनी स्मृत्ति को हम उंचा रखेंगे, उतनी समर्थी हमारी लाइफ में आती जाएगे, ठीक है? उंची स्मृतियां रखेंगे, हमें सच में अपनी स्मृत्ति को बहुत अच्छुद, बहुती पावन, बहुती उंची क्वालिटी का रखना, कभी हमारी स्मृत्ति इतनी लो उसकी होती है, जो हमारी सेल्फ एस्ट्रीम वगरा सब खतम हम उसको उठा करके फेंक देते किनार बाबा ने कितने उंचे स्वामान दिये हैं, कितना उंचा हमको बनाया है, अगर हम उन स्मृतियों में रहें, तो हम तो सदा नाचते रहें, उड़ते रहें जी, एक और हम चोटा सा प्रशन लेते हैं उसके बाद फिर से हम क्लोस करेंगे, बाबा ने कहा है, कि फरिष्टा प्रिश्टा स्वरूप की प्रांटिस करो। अपने फरिष्टे स्वरूप को देखो, तो यह प्रश्न Cabinet कि फष्टे स्वरूप की लिए कहते हैं, तो उसमे परिष्टास्वरूप तो देख लेते हैं. लेकिन जो फेस होता है वो clear नहीं होता है. यानि अपना जो light का शरीर देखो जो practice करते हैं, तो शरीर तो देख जाता है प्रकाश का. लेकिन चेहरे को तो नहीं हमारा देखता प्रकाश जैसा. तो क्या यह विदी है किस प्रकार से इसको आप करेक्ट करेंगे आपको जो फरिश्टा स्वरूप है वो हमारी फाइनल स्टेज है जो हमको सुक्षम बतन में बाबा ने दिखा है तुम्हारा जो फाइनल रूप है फरिश्टा लाइट की लाइट का शरीर है परन्तो उसके साथ साथ बाबा ये कहता है कि उसका आवाहन करो अब मुझे लाइट के शरीर का आवाहन नहीं करना है वास्तों मैं मुझे वो गुण जो फरिष्टे के हैं मुझे उसका आवाहन करना है तो वो जो गुण आएंगे ना, गुणों से फलिष्टा स्वरू बनता जाएगा, वो गुण का मुझे आवाहं करना है, गुणों की धारना करनी है, अब हम देखते हैं हमारी दारी थी गुजार दारी, एकदम शान स्वरू, शान बैठी रहती थी, तंदर अंदर क्या करती जैसे तोड़ी डलो के बैठती थी, अपने आपको उस अभ्यास में रहती थी, आज में हम देखते हैं कई बहने बैठी भी होती हैं, धीर अपने अंदर ये अंदर वो अभ्यास कर रही होती हैं, और उनका वो फरिष्टा स्वरूप बनती जारी नजर आता है, पहले क्या अब क्या है, फरक पड़ता जाता है, तो ये हमारा जो फरिष्टा स्वरूप है, ये कोई शरीर का अवाहन मातर नहीं है, परन्तों गुनों में रहना है, जितने अच्छे गुन आपके अंदर भरते जाएंगे, भरते जाएंगे, उनके वाइब्रेशन से ही आपको फरिष और कोई चीज नहीं, अग में नाच्रल लाइट नजर आएगी, अभी नजर आती है, हमको कुछ बहनों मेन को देखो तो लाइट नजर आती है, वो क्या चीज है, वो उनकी अंदर की लाइटनेस है बहरपूर्ता और लाइटनेस है, यानि जो फरिष्टा स्थिति की जो हम प्राक्टिस करते हैं वो केवल एक विज्विलाइजेशन नहीं है कि हमने एक लाइट को विज्विलाइज किया लेकिन उन गोड़ों को बार-बार प्राक्टिस और आवान करना जिसे हम वो गुण स्वरूब बने और वैसे भी कहते हैं कि जो फरिष्टा शरीर है वो गुण के उत्तर दिये और लास्ट में आपकी क्या प्रेड़ना है हम सब के प्रती पुरिशारत के प्रती इस वीक आप हमको क्या देना चाहिए मैं मदुबन में हूँ और मदुबन में सब तरफ बस हम लगन देख रहे हैं हर एक अपने पुरिशार्थ हम, मैं फरिश्टा हूँ, फरिश्टा हूँ, फरिश्टा हूँ, हर एक को यहीं लगी, एतात तो हमें अब अपनी फरिष्टों की दुनिया को साकार मिलाना है इसलिए कम बोलना, धीरे बोलना, मीठा बोलना, विवहार अच्छा रखना, सद्भावना रखना, स्मृती अच्छी स्रेश रखना, यह सब रीजे होने चाहे हैं ताइंक यू दीदी, हम आशा करते हैं कि हम इसको अपने जीवन में फुल अटेंशन से प्राक्टिस करेंगे और अपने फरिष्टा स्वरूप को इमर्ज करके और फरिष्टे के जो संसार है फरिष्टों की अक्टिविटी प्रत्यक्ष करेंगे अगर आपके मन में जो भी हमारे व्यूवर्स हैं कोई भी सवाल आता है तो आप उसे मेसेज करें या वाट्साप मेसेज करें अगले हफ्टे हम उन प्रशनों का उतर लेने का प्रया सवाश्य करेंगे ओम शांति